नमस्कार दोस्तों, Yogesh Technical में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपका Gas Geyser नीचे तो सही काम करता है, सभी कंपोनेंट काम करते हैं, लेकिन जैसे ही आप उसे पानी पर लगाते हैं यानी दीवार पर लगाकर पानी को शुरू करते हैं तो वो चलता नहीं है। आज हम चुटकियों में इसी फॉल्ट को फाइंड करेंगे और फॉल्ट फाइंडिंग करेंगे। वीडियो में बने
Yogesh Technical को Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें यूज़फुल वीडियो देखने के लिए।
जैसा आप इस वीडियो में देख पा रहे हैं कि हमने Gas Geyser को दीवार पर लगा दिया है, सभी कनेक्शनों को जोड़ दिया है और सभी कनेक्शन सही प्रकार से जोड़े हैं और मेरे गीज़र के सभी कंपोनेंट भी सही हैं, लेकिन कोई भी आवाज़ Gas Geyser से नहीं आएगी। उसका क्या कारण है वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन जैसे ही आप इसे नीचे उतारेंगे और इसको उल्टा करके चेक करेंगे तो सभी कंपोनेंट काम करते हैं, लेकिन दीवार पर लगाने पर पानी के साथ नहीं करते। लेकिन जैसे ही मैंने उसको नीचे उतारा और उसको डायरेक्ट चेक किया या उल्टा करके चेक किया तो सभी कंपोनेंट ठीक प्रकार से काम करते हैं। लेकिन दोस्तों आपको इस बात का एक ध्यान रखना है इस बात में कि जब आप इसे पानी पर लगाएंगे, दीवार पर लगाकर नल को खोलने के बाद इसका कोई भी कंपोनेंट काम नहीं करता। इस फॉल्ट में क्या होता है वो मैं आपको सिलसिलेवार आगे वीडियो में बताता चलूँगा, लेकिन इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। हमें सिलसिलेवार उन कार्यों को करना है जो मैं आपको इस वीडियो के अंतराल पर बताता चलूँगा, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। दोस्तों इस फॉल्ट में क्या होता है कि इसमें पानी का प्रेशर कम हो जाता है, जिससे कि मैग्नेट ऊपर नहीं उठता और आपका कोई भी कंपोनेंट काम नहीं करेगा, ना लाइटर चालू होंगे और ना ही गैस का रिले ऊपर उठेगा। बैटरी बॉक्स की सप्लाई ठीक है, आपको सिर्फ फोकस करना है कि पानी के प्रेशर को कैसा बढ़ाया जाए। सबसे पहले आप अपने टैप को देखिए, अगर वो जाली वाली है तो उसकी जाली साफ़ कर दीजिए और ठंडे पानी वाली पाइप में भी एक जाली होती है उसे साफ़ कर दीजिए। जाली को साफ़ करने के बाद अगर फिर भी Gas Geyser चालू नहीं होता तो फिर आप अपने Gas Geyser के चैम्बर को चेक कीजिए, कोई पाइप मुड़ तो नहीं गई है, क्योंकि अक्सर कई बार Gas Geyser खोलते हुए पाइप मुड़ जाती है, वो कैसे वो भी मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद भी अगर आपका Gas Geyser नहीं चलता तो आपको एक कार्य करना होगा, जिसको करने के उपरांत आपका Gas Geyser बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि आप उसे फाइंड कर पाएंगे जो फॉल्ट आपके Gas Geyser में है। तो दोस्तों आपने सभी पॉइंट चेक कर ली है, पानी की इनपुट चेक कर ली है और उसके बाद भी अगर आपका Gas Geyser नहीं चलता है तो आपको करना क्या है, जैसा आप सामने वीडियो में देख रहे हैं, हमें जो आउटपुट पर पीवीसी कनेक्शन पाइप हम हमारे बाथरूम की फिटिंग में लगाते हैं, आपको उसे खोल लेना है और Gas Geyser को सीधा ही चलने देना है और फिर चेक करना है, जिससे आपका Gas Geyser अगर चल जाता है तो आपका प्रेशर ड्रॉप होता है आपकी बाथरूम वाली फिटिंग्स में। यही सबसे बड़ा मेन कारण है। उसके दो कारण हो सकते हैं, या तो आपका जो नल है जिस पर आप यह पीवीसी पाइप लगाते हैं उसकी जाली ब्लॉक हो गई है, या फिर आपके बाथरूम की फिटिंग जो आपके उस पॉइंट तक जाती है जहां पर आप इस्तेमाल करते हो गर्म पानी का, उस पाइप में कहीं ब्लॉकेज हो गई है।
ये वो सबसे बड़ा कारण है जो हमेशा हम नज़रअंदाज कर देते हैं। तो दोस्तों, आपको हमेशा इस फॉल्ट के अंदर अगर आपका Gas Geyser कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा, यानी कि मैग्नेट उसका ऊपर नहीं उठ पा रहा है, तो आपको पानी की इनपुट पर और पानी की आउटपुट पर विशेष ध्यान देना है। अगर आप ऐसा करेंगे जैसा मैं आपको दिखा रहा हूँ तो आपकी Gas Geyser की फॉल्ट फाइंडिंग हो जाएगी। लेकिन इसके बाद भी अगर नहीं चलता है तो वो क्या कारण है वो आपको इस क्लिप में मैं आपको बता रहा हूं। दोस्तों, अगर वो क्रिया करने के बाद भी Gas Geyser नहीं चलता तो आपको ध्यान देना होगा कि आपके Gas Geyser के चैम्बर की कोई पाइप मुड़ तो नहीं गई है जहां से प्रेशर ड्रॉप हो रहा है। वो अक्सर क्यों होता है, जब हम Gas Geyser को खोलते हैं जहां गर्म पानी वाली पाइप की पीवीसी कनेक्शन पाइप लगी है तो हम ज़्यादा जोर लगा देते हैं जिससे कि ये पाइप मुड़ जाती है। या फिर जो ये पत्ती मैं आपको दिखा रहा हूँ, अगर आपके Gas Geyser में यह नहीं लगी हुई तो अगर हम ज़्यादा जोर लगाएंगे तो भी यह आपकी जो पाइप है बहुत नाजुक होती है, कॉपर की पाइप होती है, ये मुड़ जाती है जिसका हमें ध्यान नहीं रहता और हमारा प्रेशर यहाँ पर ड्रॉप हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा Gas Geyser कोई भी रिस्पॉन्स नहीं देता। आपको इस पीवीसी कनेक्शन पाइप को खोलने से पहले यह पत्ती नहीं निकालनी, यह ध्यान रखना है। ये दो स्क्रू के साथ लगी होती है और अगर आपके Gas Geyser में यह नहीं लगी हुई तो आपको इसे लगाकर रखना चाहिए। अक्सर वो गलती हम बार-बार यही करते हैं। दूसरी गलती दोस्तों हम करते हैं यहाँ पर। यहाँ पर जब हम हमारे Gas Geyser के चैम्बर को खोलते हैं तो हम इस पाइप को यहाँ से डिस्कनेक्ट करते हैं और जैसे ही कई बार हम डिस्कनेक्ट करते हैं तो हम ज़्यादा जोर लगा देते हैं और पाइप हमारी पंच हो जाती है ऊपर की तरफ से, जिसका हमें ध्यान नहीं रहता और हमारा प्रेशर यहाँ पर ब्लॉक हो जाता है। ये दो कारण और हो सकते हैं अगर आपका Gas Geyser कोई भी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा। दोस्तों, कोशिश मेरी यही थी कि मैं आपको सिंपल तरीके से समझा पाऊँ। आपके Gas Geyser में ये फॉल्ट यहाँ से फाइंड हो सकता है। दोस्तों, अगर आप नए हैं तो चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा और आप मेरे को Facebook, Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।